Jai Hind मेरे प्यारे साथियों, Indian Army की तैयारी करने वाले मेरे प्यारे साथियों, मेरे मेरे प्यारे बंधुओं, सभी को मेरी तरफ से Jai Hind है। आप सभी Indian Army की तैयारी करते रहिए। आप सभी के लिए बस खुशखबरी आ रही है, जल्द ही जल्द आप सभी के सभी के स्टेट के नोटिफिकेशन आने लगे हैं। जैसा कि मैं आपको अभी भर्ती की जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले आपको कहना चाहूँगा, यार तैयारी शुरू कर दीजिए। लॉकडाउन के चलते जो भर्तियाँ पोस्टपोन हुई थी वो भर्ती अब आने लगी है। धीरे धीरे सभी भर्ती के नोटिफिकेशन देने लगे हैं अब Army गवर्नमेंट की तरफ से। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ अब कि कोटवारा में जो भर्ती आई हुई है उसके बारे में आपको कुछ जानकारी देता हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको कहना चाहूँगा, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो दोस्तों मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और दोस्तों बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। चलिए दोस्तों, अब मैं स्टार्ट करता हूँ वीडियो को। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, army requirement office Lansdowne, army requirement rally A T V C G B S camp Kotdwara. दोस्तों 20 दिसंबर से दो हज़ार दो, दो हज़ार बीस, दो जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक ये भर्ती चलना है। अब मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इसमें कोटद्वारा में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट अप्लाई कर सकते हैं। उत्तरकाशी, चमोली, टेहरी गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाई गढ़वाल और रुद्रप्रयाग, हरिद्वार, देहरादून और उत्तराखंड स्टेट, ये इन ये डिस्ट्रिक्ट वाले Kotwara bharti में भाग ले सकते हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि ये भर्तियां 20 दिसंबर से 2 जनवरी तक चलना है कोटवारा में, और इसके फॉर्म भी भरना चालू हो चुके हैं। 5 नवंबर दो और 4 दिसंबर तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। एडमिट कार्ड आपको 5 से 6 दिसंबर के बीच में प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। दोस्तों चलिए अब मैं बात करता हूँ कि आपके कौन-कौन सी पोस्ट के लिए भर्ती होना है और क्या क्वालिफिकेशन मांगा है, कितनी हाइट चाहिए, कितना चेस्ट चाहिए, सब मैं आपको जानकारी देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं जनरल ड्यूटी की। जनरल ड्यूटी में आपको पता होगा कि साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष तक की एज होनी चाहिए। 1 अक्टूबर 1999 से 1 अप्रैल 2003 के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट एक, एक तिरसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और वेट अड़तालीस के जी होना चाहिए और चेस्ट सतहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और 5 सेंटीमीटर आपका फुल में इंक्रीज होना चाहिए। हाइट थोड़ी कम मांगा है दोस्तों और वजन भी कम है थोड़ा। अब बात करते हैं सोल्जर जनरल ड्यूटी आईडीजी पद के लिए निकली है। इसमें भी साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष तक एज है और वही के वही है आपके कितने कितने बीच एज होनी चाहिए। इसमें हाइट थोड़ा कम मांगा है, एक सत्तावन सेंटीमीटर हाइट है, अड़तालीस के जी आपका वेट होना चाहिए और चेस्ट का भी वही प्रोसेस है। अब हम बात करते हैं टेक्निकल सोल्जर टेक्निकल की। साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष इसकी एज रहती है और आपकी एज किसके बीच होनी चाहिए, एक तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन तक आपकी एज होनी चाहिए। एक तिरसठ हाइट मांगा है, अड़तालीस के जी वेट है और सतहत्तर प्लस पाँच सेंटीमीटर आपका चेस्ट होगा। अब बात करते हैं सोल्जर जल नर्सिंग असिस्टेंट की, तो इसमें आपकी एज रहेगी साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष। किसके बीच रहेगी, एक, एक अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच आपकी एज होनी चाहिए। एक तिरसठ हाइट होनी चाहिए, अड़तालीस के जी वेट होना चाहिए और से seventy seven plus five centimetre आपका चेस्ट होना चाहिए। अब बात करते हैं soldier clerk, store keeper, technical की, मैनेजमेंट की, तो इसमें भी आपकी एज होनी चाहिए साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष और उन्नीस सौ सत्तानवे, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। एक बासठ हाइट होनी चाहिए, अड़तालीस के जी आपका वेट होना चाहिए और seventy seven plus five centimetre आपका चेस्ट होनी चाहिए। अब बात करते हैं सोल्जर ट्रेडमैन की, इसमें आपका टेंथ पास होना ज़रूरी है और साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष एज होनी चाहिए और आपका जो डेट ऑफ बर्थ रहेगी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच होनी चाहिए और एक सौ तिरसठ हाइट और वेट भी उतना ही होना चाहिए और चेस्ट भी आपका पहले सेम होने चाहिए। अब बात करते हैं soldier tradesman all eight pass के लिए, तो आपकी डेट ऑफ बर्थ वही होनी चाहिए, एज साढ़े सत्रह से तेईस होनी चाहिए। डेट ऑफ बर्थ किस किस के बीच होनी चाहिए वो सेम है, इसका हाइट भी सेम है और ये सब कुछ सेम है। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं दोस्तों, आपको पता है कि सोल्जर ड्यूटी में आपका टेंथ पास होना बहुत ज़रूरी होता है और वो भी तैंतीस परसेंट मार्क्स के साथ आपको पास होना बहुत ज़रूरी है। सोल्जर जनरल ड्यूटी आईडीजी पद के लिए भी आपका टेंथ पास होना ज़रूरी है। सोल्जर टेक्निकल के लिए दोस्तों आपको टेंथ प्लस टू पास होनी चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से पास होनी चाहिए और पचास परसेंट आपके मार्क्स होना चाहिए और चालीस परसेंट हर परसेंट हर सब्जेक्ट में आपके मार्क्स होना ज़रूरी है, तभी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। सोल्जर टेक्निकल के लिए बात करें तो इसमें भी आपका टेंथ प्लस टू टू होना चाहिए, आपका इसमें पीसीएम ग्रुप होनी चाहिए, तभी आप इसको फॉर्म भर सकते हो। अब सोल, सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की बात करें, इसमें भी आपका टेंथ प्लस टू होना चाहिए और आपका इसमें केमिस्ट्री, बायोलॉजी और फिजिक्स होना ज़रूरी है और जियोलॉजी भी होना ज़रूरी है, तभी आप नर्सिंग असिस्टेंट को भर सकते हो। आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी भी हो सकता है और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स भी हो सकता है, तो आप इसको भर सकते हो, आप इसके लिए एलिजिबल हो। अब हम बात करते हैं क्लर्क की। सोल्जर क्लर्क की बात करें, इसमें भी आपका टेंथ प्लस टू होना बहुत ज़रूरी है साठ परसेंट मार्क्स के साथ, पर इसमें आपको आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों सब्जेक्ट में से कोई और कोई कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है और आपका पचास परसेंट मार्क्स होनी चाहिए। अब अब हम बात करते हैं सोल्जर ट्रेडमैन की टेंथ पास की। दोस्तों सोल्जर ट्रेडमैन का एट पास भी फॉर्म, एट पास कैंडिडेट भी फॉर्म फिलअप कर सकता है और टेंथ पास भी। इसमें सबसे पहले टेंथ पास वालों की बात करूँ तो आपका सिंपल टेंथ पास होना चाहिए तैंतीस परसेंट के साथ, और एट पास के लिए दोस्तों इसमें भी आपका तैंतीस परसेंट होना चाहिए। इसमें आपको आ, इसमें आपको हाउस कीपर, मेस कीपर की जॉब मिलती है एट पास वाले को। अब मैं आपको नीचे और जानकारी दे दूं कि ये लद्दाख, गोरखास और ये कैंडिडेट होती है, इनको हाइट में छूट दी गई है, चेस्ट में आप देख सकते हो और वेट में इनको छूट दी होती है।
ये देखिए आप देख रहे हो कोई हेड में, चेस्ट में, ये इसमें छूट दी गई है। अब हम बात कर लेते हैं फिजिकल फिटनेस की। तो 1.6 किलोमीटर रनिंग होती है, आपको पता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, पहले ग्रुप में पाँच मिनट तीस सेकंड में यदि आप रनिंग निकालते हो तो आपका फर्स्ट ग्रुप में आपको रखा जाएगा, साठ मार्क्स मिलेंगे। और पुशअप, आशा करता हूँ दोस्तों कि आप टेंथ पुशअप नहीं मारे तो आपको पूरे चालीस चालीस मार्क्स मिलते हैं। यहाँ दिखाया हुआ है नाइन का तैंतीस मार्क्स है, एट का सत्ताईस मार्क्स है, सेवन का इक्कीस मार्क्स और सिक्स का सोलह मार्क्स है। यदि आप पाँच मिनट इकतीस सेकंड में यदि आप रन निकालते हो आपको सेकंड ग्रुप में रखा जाएगा, अड़तालीस मार्क्स दिया जाएगा। आपका यदि पुशअप कम मारते हो तो उसके हिसाब से आपका अंक दिया जाएगा। जिगजैग होगा और नौ फीट गड्ढा आपको खुदवाया जाएगा। और इसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होता है, आपको पता है। अब मैं बात करूं दोस्तों आपका, जब आप वहाँ लेकर जाओ, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स लेने लेके जाना है, एडमिट कार्ड लेके जाना है, फ़ोटोग्राफी लेके जाना है आपको। और एजुकेशन सर्टिफिकेट की बात करें तो ये आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। सभी डॉक्यूमेंट्स, डोमिनिकल सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट और रिलीजन सर्टिफिकेट, स्कूल सर्टिफिकेट होना, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, अनमैरिड और रिलेशनशिप सर्टिफिकेट, ये होना बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों यदि आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो आप बहुत ही अच्छे हो कि आपका, आपको बारह पंद्रह से बीस अंक की छूट मिल जाती है और आपको मेडिकल में कोई दिक्कत नहीं जाती है। स्पोर्ट्स कोटा से भी हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा छूट मिलती है और आपके पास एफिडेविट कराना बहुत ज़रूरी है। तो ये जानकारी दोस्तों, पहले आपको एक और जानकारी दे दूँ कि देखो पहली भर्ती की, पहली भर्ती और अभी की भर्ती में बहुत से रूल्स चेंज हो चुके हैं। आपका जो नाम अंक सूची में है, आधार कार्ड में, परिचय पत्र, सभी में एक जैसे नाम होने चाहिए, नहीं तो आपका फॉर्म रद्द कर दिया जाएगा। क्योंकि मेरा फॉर्म अभी ये नरसिंहपुर वाली भर्ती में मेरा फॉर्म रद्द हो चुका था, तो आशा करता हूँ कि आप अभी सुधरा ले भर्ती के पहले ही, तो आपका फॉर्म रद्द नहीं होगा, आपका फॉर्म बड़ी सावधानी से भरा जाएगा। दोस्तों मैं हर भर्ती की जानकारी अपने चैनल में आपको देता रहूँगा, तो आप मैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, तो आपको हर भर्ती की जानकारी मैं अपनी वीडियो अपने चैनल पर देता रहूँगा। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया हो। यदि ऐसी वीडियो आपको चाहिए, अपने अपने स्टेट की भर्ती कब है करके आप, आप नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर दें, मैं आपको बताऊंगा कि आपके स्टेट की भर्ती कब है। यदि आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अपने स्टेट की भर्ती कब है करके। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई हो दोस्तों, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो लाइक करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि नेक्स्ट वीडियो का आपको अपडेट सही समय मिलती रहे। Jai Hind साथियों।